नमस्कार, आप देख रहे हैं BiharNews और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर। मोतिहारी के पताही प्रखंड मुख्यालय स्थित मनरेगा विभाग द्वारा पौधारोपण योजना के नाम पर लाखों की लूट का मामला सामने आया है। दरअसल इस पूरे मामले का खुलासा सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत हुआ है, जिसमें बताया गया है कि पौधारोपण योजना के नाम पर 27,16,195 रुपया मुखिया और अधिकारियों ने बंदरबाट किया है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर मनरेगा पीओ आलोक कुमार झा ने बताया कि पताही पूर्वी पंचायत के पूर्व मुखिया रामरूप देवी ने पौधारोपण योजना में भारी घोटाला किया है।
शरीर को कार्य नहीं करेगा
हटवा थोड़ा पकड़ो ना।
ये शरीर जब नहीं कार्य करता है तो आदमी मर जाता है।
सर, एक मामला सर प्रकाश में आ रहा है, वर्ष 2011 और 12 में 27 लाख का जो घोटाला हुआ है पौधारोपण में, उस पर क्या कहना है आपका?
नहीं होती है हुआ हुआ है दारू तो
ये पूर्व की योजना है 2012 से 2016 तक के बीच में वृक्षारोपण की योजना लगाई गई थी पताही पूर्वी में, ठीक है।
काम नहीं कर रहा तो
इसमें जो है
हाँ, इससे
रिकॉर्ड की मांग की गई थी पंचायत के द्वारा, आरटीआई के द्वारा, तब प्रकाश में आया है कि इस।
है ही है भाई,
नाम पर लाखों का घोटाला किया गया है, इसकी जानकारी हमें आईटीआई के माध्यम से मिला है, इस पर क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, चूँकि उस समय का कार्यकाल मेरे समय का तो है नहीं, मैं 2016 में मुखिया बना हूँ, इसलिए इस पर जो है पदाधिकारी गण लोगों से जो है आप लोग बातचीत करें, वो लोग विशेष इस पर फोकस डालेंगे कि उस समय क्या नाजायज़ किए हैं ये लोग।
स्तरीय पंचायत चुनाव शुरू होते ही नालंदा के बिहार शरीफ मंडलकारा में सघन छापेमारी की गई। इस दौरान जेल से कोई भी आपत्तिजनक सामान नहीं मिली। बताया जा रहा है कि डीएम और एसपी के निर्देश पर डीएसपी डॉक्टर शिबली नोमानी ने बिहार शरीफ मंडलकारा में छापेमारी की। सुपौल जिला के प्रतापगंज प्रखंड में होने वाले दूसरे चरण के मतदान को लेकर नामांकन प्रक्रिया शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराया गया। वहीं आरडीओ राम पासवान ने बताया कि नामांकन को लेकर विभिन्न पदों के लिए प्रत्याशियों का भीड़ काउंटर पर लगा रहा। वहीं समर्थकों की काफी भीड़ को देखते हुए प्रशासन की ओर से सुरक्षा व्यवस्था का पुख्ता इंतजाम किया गया।
हाँ सर, नॉमिनेशन के सर संबंध में कुछ बताया जाए, जैसे कितने प्रत्याशी ने नामांकन दाखिल किया है?
पंचायत निर्वाचन 2021 के लिए प्रतापगंज प्रखंड में दिनांक 7 सितंबर से 13 सितंबर तक नामांकन की प्रक्रिया है, जिसमें अब तक प्रतापगंज प्रखंड में पंचायत समिति में 36 अभ्यर्थियों ने, मुखिया में 26 अभ्यर्थियों ने, सरपंच में 24, वार्ड सदस्य में 239 और पंच में 86 अभ्यर्थियों के द्वारा अब तक नामांकन किया गया है। इस पर।
अररिया में राज्यव्यापी आंदोलन के तहत नगर निकाय कर्मियों की हड़ताल चौथे दिन भी जारी रही। शहरी क्षेत्र में साफ सफाई का काम पूरी तरह से ठप पड़ा हुआ है। शहरी क्षेत्र में कचरे का ढेर लगा हुआ है। राजधानी Patna के कंकड़बाग में रचनात्मक नोनिया संयुक्त संघ के चिंतन शिविर का आयोजन किया गया। इस चिंतन शिविर का मुख्य विषय समाज कल्याण मंत्री बिहार द्वारा गैर सामाजिक कदम और नोनिया विंद बेलदार को लेकर गलत बयान देने के विरोध में था। वहीं मीडिया से बात करते हुए राजद के उपाध्यक्ष सिपाही लाल महतो ने कहा कि समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी की अध्यक्षता में गोलमेज सम्मेलन में नोनिया विंद बेलदार जाति के खिलाफ लिए गए प्रस्ताव की घोर निंदा करता हूं।
अनाड़ी आदमी का भाषा है जो सुदूर देहात में हरवाही चरवाही करते हैं, मजाक में ही लोग बोलते हैं। मंत्री है इस तरह का मजाकिया लहजे में इस तरह का वैल्यूएबल शब्द को इस्तेमाल उनको नहीं करना चाहिए। उन लोगों को इस बात को मदन सहनी से मैं कहूँगा आप लोगों के माध्यम से कि इस बात को फौरन वापस लें, ताकि नहीं वापस लेते हैं तो आप लोगों के सामने मैं कह दे रहा हूँ कि इस समाज से उनको मानहानि उनके ऊपर ठोकेंगे हम लोग, चाहे जो भी हो, बिहार सरकार के जो भी मंत्री हो, समाज कल्याण मंत्री हैं, समाज कल्याण उनको करना चाहिए कि दूसरे जात को दूसरे जात में घसीटने का यही उनका समाज कल्याण विभाग कहता है।
खबर रोहतास जिला से है, जहां जमुहार में वन और पर्यावरण मंत्री नीरज कुमार बबलू ने प्रेस वार्ता किया और कहा कि रोहतास और कैमूर जिला के वन क्षेत्र को इको टूरिज्म के लिए डेवलप किया जा रहा है, जिससे इस क्षेत्र में पर्यटन का विकास होगा। वहीं उन्होंने विश्वास दिलाया कि इको टूरिज्म को डेवलप करने में कहीं से भी वन विभाग का कानून बाधक नहीं बनेगा।
में कहीं ना कहीं बिल्कुल हमारा ये पहला प्रयास रहेगा कि जो वन विभाग का कानून है उसको सॉफ्ट करते हुए आम जन को उससे सुविधा मिले और इको टूरिज्म को बढ़ावा मिले, ये हमारा संकल्प है। और हम आपको ठोस से ठोक के ये कह सकते हैं कि वन विभाग का कानून आड़े नहीं आएगा इको टूरिज्म को आगे बढ़ाने में। हम लोग इको टूरिज्म को निश्चित रूप से प्रमोट करेंगे और बिहार इको टूरिज्म में एक नंबर पर रहेगा, ये हमारा प्रयास है।
और बात अररिया की कर लेते हैं, जहां भगवान गणेश की पूजा अर्चना को लेकर श्रद्धालुओं में उत्साह है। पूजा समिति की ओर से भव्य तैयारी की गई है। शहर के चित्रगुप्त नगर, ओम नगर में गणेश जी की प्रतिमा स्थापित की गई है। पंडालों को भव्य तरीके से सजाया गया है।
मुंगेर में सर्दी बुखार से पीड़ित एक महिला की मौत इंजेक्शन लगते ही हो गई। मृत महिला की पहचान मुंगेर जिला के नीलम चौक पानी टंकी रोड निवासी के रूप में हुई है। महिला की मौत के बाद आक्रोशित परिजनों ने जमकर हंगामा किया। वहीं महिला की मौत मामले की जांच के लिए सिविल सर्जन ने मेडिकल टीम गठित कर दी है, जिसके रिपोर्ट के आधार पर आरोपी झोला छाप डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
बाद क्या हुआ, वो सुइया जैसे दिया, 2-3 सुइया, ये सुइया का चिट्ठा है, ये सुई का चिट्ठा है, ये सुई दिया और तीनों सुई एक बार दिया, अब मिलाया।
ये सुई का चिट्ठा, तीनों सुई मिला करके फट सकते हैं।
उस जैसे सुई दिया एकाएक उनका सांस ब्लॉक हो गया। और उनको जब हम बोले देखिए इनको कैसा, ऐसा नहीं होता कभी भी, तो इसने कुछ नहीं हुआ, ये बेहोश हो गई है। बेहोश होने में मेरी वाइफ ऐसे पेटकुनिया दे दिया। अब हम छटपटा रहे, अकेला उठ नहीं रही कि उनका वेट है, वजन है। अब वो कुर्सी पर बैठा ही उठ भी नहीं रहा, बोला कुछ नहीं हुआ, बेहोश है। अब पास खाली पानी लाया और पानी से मार रहा है। तब तक मैं हम सेवायान लेके तुरंत एक हाथ चिल्लाए तो यहाँ से मेरा गांव पड़ोस जो है वो आया, फिर सेवायान लेके गए। 5 मिनट के अंदर वह बोला कि नहीं डैडी ये इन्फेक्शन हो गया।
कौन डॉक्टर थे?
ये डॉक्टर अमान है,
डॉक्टर अमान का लड़का मोहम्मद राजा,
इंजेक्शन वहाँ से आप लिए?
हाँ यहीं से लिए, यहीं पर आके हम दोनों मियाँ बीवी चल के आ रहे थे।
हाँ वही दिया, यही दिया, वो रहा वो।
वहीं अररिया नगर थाना में पदस्थापित एएसआई अमित कुमार की सड़क दुर्घटना में मौत हो गई। बता दें कि अज्ञात वाहन की ठोकर से बाइक सवार नगर थाना के एएसआई की मौत हुई है। सूचना के बाद नगर थाना की पुलिस मौके पर पहुंची, शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए BiharNews के साथ। नमस्कार।